दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों एनसीईआरटी श्रृंखला के अंतर्गत आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे छठवीं कक्षा के विज्ञान का अंतिम अध्याय, अध्याय 16, कचरा संग्रहण एवं निपटान। इस अध्याय के अध्ययन से आप जानेंगे कि कचरे का निपटान कैसे किया जाता है, कंपोस्ट क्या होता है, वर्मी कंपोस्टिंग किसे कहते हैं और इससे क्या लाभ हैं, कागज़ का पुनर्चक्रण कैसे होता है और अंत में प्लास्टिक हमारे लिए वरदान है या अभिशाप। तो आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय, अध्याय 16, कचरा संग्रहण एवं निपटान। दोस्तों, हम अपने घरों, विद्यालय, दुकानों और कार्यालयों से प्रतिदिन अत्यधिक मात्रा में कूड़ा कचरा बाहर फेंकते हैं। अनाज, दालें, बिस्कुट, दूध अथवा तेल जिन्हें हम दुकानों से खरीदते हैं, वे प्रायः प्लास्टिक की थैलियों में अथवा टीनों में पैक होते हैं। पैकिंग की जो वस्तुएं होती हैं, ये सभी वस्तुएं कचरे में फेंक दी जाती हैं और कभी-कभी हम ऐसी वस्तुएं भी खरीद लेते हैं जिनका वास्तव में बहुत कम उपयोग होता है और प्रायः इन्हें हम कचरे में फेंक देते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण देखिए, अपने दैनिक क्रियाकलाप में हम अत्यधिक कूड़ा कचरा उत्पन्न करते हैं। हम प्रायः सार्वजनिक स्थलों पर बस और रेलगाड़ी में मूंगफली खाने के बाद इसका छिलका फेंक देते हैं। बस से उतरने के बाद हम टिकट को वहीं फेंक देते हैं और कोई बच्चा केवल खेल के लिए ही पेंस-, पेंसिल छीलता है। यदि हम अपनी नोटबुक में कुछ गलत लिख लेते हैं अथवा उस पर स्याही फैल जाती है, तब भी हम पेज को फाड़कर फेंक देते हैं। और इसके साथ-साथ हम कई घरेलू अपशिष्ट जैसे टूटे खिलौने, पुराने कपड़े, जूते, चप्पल भी बाहर फेंक देते हैं। दोस्तों, यदि हमारे घरों के आसपास से यह कूड़ा न हटाया जाए तो क्या होगा? आपके विचार में ये हमें कैसे हानि पहुंचा सकता है? और जब सफाई कर्मचारी कूड़ेदानों से इसे कूड़े को ले जाते हैं तो ये कूड़ा कहाँ जाता है और फिर इसका क्या होता है? दोस्तों, आइए जानते हैं कि ये कूड़ा अगर जो न हटाया जाए तो क्या होगा, कचरे का निपटान किस प्रकार से किया जाए। दोस्तों, सफाई कर्मचारी हमारे जो होते हैं वो कचरे को इकट्ठा करके ट्रकों के द्वारा निचले खुले क्षेत्रों में जहां गहरे गड्ढे होते हैं वहां पर इन खुले क्षेत्रों में कचरा डाल देते हैं और इन क्षेत्रों को भराव क्षेत्र कहा जाता है। वहां कचरे के इस भाग को जिसका उपयोग किया जा सकता है उसी रूप में न उपयोग किए जा सकने वाले पदार्थों से अलग कर लिया जाता है और इस प्रकार कचरे में उपयोगी और अनुपयोगी दोनों तत्व होते हैं। जब कचरे का निपटान किया जाता है या जो खाली क्षेत्र हैं उनमें उनका भराव किया जाता है, उसके पहले जो उसके ज़रूरी अवयव होते हैं, जैसे मान लीजिए प्लास्टिक के टुकड़े, लोहे के टुकड़े, अन्य धात्विक टुकड़े, इन सबको अलग कर लिया जाता है और बेकार अपशिष्ट या अन्य कूड़ा कचरा उसी में फेंक दिया जाता है।
दोस्तों, इस भराव क्षेत्र या जो खाली जम, ज़मीन है, जो गड्ढा होता है, उसको आ, मिट्टी फैलाकर मिट्टी की परत से ढक दिया जाता है और जब ये भराव क्षेत्र पूरी तरह से भर जाता है तब इसे पार्क या खेल का मैदान बना दिया जाता है। लेकिन अगले 20 सालों तक इस पर कोई भवन निर्माण नहीं किया जाता जब तक कि कचरा पूरी तरह से जम कर बैठ न जाए। दोस्तों, कचरे के उपयोगी अवयव के निपटान के लिए भराव क्षेत्रों के पास कंपोस्ट बनाने वाले क्षेत्र विकसित किए जाते हैं। कंपोस्ट क्या होती है? दोस्तों, कंपोस्ट क्या है? तो कंपोस्ट को जैविक खाद कहा जाता है, जो कि पेड़ पौधों की पत्तियों, अन्य घरेलू अपशिष्ट जैसे सब्जी के टुकड़े, इन सबसे बनाई जाती है और ये बहुत ही उपयोगी और पोषक तत्व प्रदान करने वाली खाद होती है, जिससे कि पौधों का विकास और वृद्धि बहुत तेज़ी से होता है। तो देखिए, एक क्रियाकलाप दिया गया है, कूड़ेदान में अपने कचरे फेंकने से पहले किसी एक स्थान पर इकट्ठा करना है। इसमें रसोई घर का कचरा, फल, सब्जी, छिलके, अंडे का खोल, बचा हुआ भोजन, चाय की पत्तियाँ, समाचार पत्र, सूखी पत्तियाँ और कागज़ की थैलियाँ इसमें शामिल करना है। इसके अलावा दूसरे में कपड़े के टुकड़े, पॉलीथीन की थैली, टूटा कांच या एल्यूमिनियम के रैपर्स, पुराने जूते, टूटे खिलौने इनमें रखना है। तो जब आप इनको जो सलन गलन योग्य पदार्थ हैं जैसे घर के अपशिष्ट, सब्जी, खाने का सामान, इसके अलावा पेपर के टुकड़े, तो इन सबको भर कर प्लास्टिक के प्लास्टिक के थैलियों में भर कर इनके मुंह को बांध कर दबा दिया जाता है। ये प्रयोग के लिए है। तो इसके लिए आप जब कचरे के ऊपर से मिट्टी हटाकर कचरे में परिवर्तन देखते हैं तो आपको कुछ प्रयोग करने पड़ेंगे कि क्या ये पूरी तरह से गल गया है और उसमें कोई दुर्गंध तो नहीं आती, आंशिक रूप से गला हुआ है, लगभग पूरा गलत है लेकिन अभी भी दुर्गंध आ रही है और इसके अलावा कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। तो इन प्रयोगों के आधार पर देखेंगे कि जिस पॉलीथीन में कचरा पूरी तरह से विगलित हो गया है और उसमें कोई दुर्गंध नहीं आती हो तो उसे मृदा में मिला दिया जाता है और जिसमें आप अपनी पसंद के पौधे उगाते हैं। ये यही कंपोस्ट होता है और ये आपके पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करता है। दोस्तों, कचरे की कुछ चीज़ें ही विगलित होती हैं जिनसे खाद बनती है। प्लास्टिक, कांच के टुकड़े या जूते का टुकड़ा ये विगलित नहीं होता है, इससे खाद नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए कंपोस्ट बनाने के लिए केवल उन्हीं पदार्थों का प्रयोग किया जाए जो सड़ सकते हों और आसानी से विगलित हो सकते हों। दोस्तों, कुछ पदार्थों के विगलित और खाद में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को कंपोस्टिंग कहा जाता है। आपने देखा होगा कि शहर और नगरों में नगर पालिकाएं दो प्रकार के कचरों को एकत्र करने के लिए अलग-अलग कूड़ेदान रखती हैं। एक नीले रंग का होता है और दूसरा हरे रंग का होता है। नीले रंग के कूड़ेदान में पुनः उपयोग किए जा सकने वाले पदार्थ डाले जाते हैं, जैसे प्लास्टिक, धातुएं और कांच।
और इसके अलावा वो पदार्थ ऐसे होते हैं जो हरे रंग के कचरे में डाले जाते हैं, उसमें वे पदार्थ होते हैं जैसे सब्जी, फल के टुकड़े, बचा हुआ खाना इत्यादि। तो इससे आप इन सड़क के किनारे आप जो देखते हैं सूखी पत्तियों का ढेर, उसको कचरा आपने देखा होगा, लेकिन इन पत्तियों को अगर जो जला दिया जाए तो ये किसी भी रूप में हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं होती हैं। इसके अलावा ये हानिकारक गैसें, कार्बन डाइऑक्साइड आदि वातावरण में निःसृत करती हैं, लेकिन जलाकर एक तरफ हम हानिकारक गैसें फैलाते हैं और इसके अलावा इन पत्तियों का कोई उपयोग नहीं होता है और ये हमारे स्वास्थ्य पर भी प्रभाव डालते हैं। दोस्तों, अगर जो इन्हें जलाया न जाए या इन्हें कंपोस्टिंग की प्रक्रिया द्वारा ज़मीन के अंदर दबाकर कुछ दिनों बाद इनका खाद बना लिया जाए तो और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। दोस्तों, वास्तव में देखा जाए तो वर्मी कंपोस्टिंग भी कंपोस्टिंग की प्रक्रिया का एक भाग होता है, लेकिन वर्मी वर्मी कल्चर वर्मी कल्चर ये केचुए के पालन से संबंधित होता है और वर्मी कंपोस्टिंग केचुए का खाद होता है। दोस्तों, हम पौधों को कंपोस्ट देकर उनके मित्र बन सकते हैं। कंपोस्ट बनाकर हम स्वयं बहुत अच्छे मित्र बन जाएंगे अपने लिए भी, क्योंकि जो कूड़ा कचरा बाहर बेकार फेंका हुआ है उसको आप पोषक तत्वों में बदलकर पौधों के लिए आवश्यक खनिज पदार्थों और खाद्य पदार्थों की व्यवस्था कर सकते हैं। दोस्तों, वर्मी कंपोस्टिंग क्या होता है? तो केचुए की एक प्रजाति होती है लाल केचुआ, ये कंपोस्टिंग में बहुत उपयोगी होता है और केचुओं की सहायता से कंपोस्ट बनाने की प्रक्रिया को वर्मी कंपोस्टिंग अथवा कृमि कंपोस्टिंग कहा जाता है। इसके लिए आपको एक गड्ढा खोदना पड़ेगा, एक लकड़ी का बॉक्स रखें या गत्ते का बॉक्स रखें, इसमें एक जाल और मुर्गा जाली बिछा दीजिए और विकल्प के रूप में आप देखिए इसमें रेत की एक अथवा दो सेंटीमीटर मोटी परत बिछा सकते हैं। ये गड्ढा थोड़ा ज़मीन के अंदर होना चाहिए। इसमें हरी पत्ती, पौधों की सूखी डंडी के टुकड़े, भूसा और समाचार पत्र की एक इंच चौड़ी पट्टियाँ काटकर रेत और जाली के रूप में ऊपर बिछा सकते हैं। देखिए यहाँ पर उसके बाद इसमें जल छिड़क कर नमी लाई जाती है। जल बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए और अपशिष्ट की परत को दबाइए नहीं, इसे पोला ही रहने दीजिए ताकि परत में पर्याप्त मात्रा में वायु और नमी बनी रहे। इसमें बाज़ार से ख़रीदकर कुछ लाल केचुए डालने पड़ेंगे आपको। जब लाल केचुओं को भोजन वहाँ से मिलता है तो इसमें जो भोजन के उनके तत्व हैं वो फल और सब्जियों के अपशिष्ट, काफ़ी और चाय छानने की बची हुई पत्ती, खेत और बगीचे के खरपतवार उन केचुओं के भोजन के रूप में हो सकते हैं। तो अब इसके बाद थोड़े दिन के अंतराल के बाद इन पदार्थों को धीरे-धीरे मिलाते रहें। अब आप देखेंगे कि जो केचुए हैं वो उससे अपना भोजन लेते हैं और उसको बीट के रूप में निकाल देते हैं। तो लाल केचुओं के दांत तो होते नहीं, उनमें एक विशेष संरचना होती है जिसे गिजर्ड कहते हैं। याद रखिएगा, गिजर्ड क्या होता है? तो लाल केचुए में एक विशेष संरचना जिसे गिजर्ड कहा जाता है, ये भोजन को पीसने में इनकी सहायता करता है। तो यदि आप अंडे के छिलके और समुद्री शंख या सीपी का चूरा आहार के साथ मिला देंगे तो ये आहार के साथ कृमि के गिजर्ड में पहुंच जाता है और भोजन को पीसने में उसकी मदद करता है। कोई लाल कृमि एक दिन में अपने शरीर के भार के बराबर आहार खा सकता है। लाल केचुओं के लिए या जो उनके लिए अनुकूल परिस्थितियां जो होती हैं, बहुत गर्म अथवा बहुत ठंडा वातावरण नहीं होना चाहिए। उन्हें अपने आसपास के नमी की आवश्यकता होती है और यदि आप केचुओं को भली भांति देखभाल करते हैं तो एक महीने में उनकी संख्या दोगुनी हो जाएगी। तीन चार सप्ताह यानी एक महीने के बाद आप गड्ढे का सावधानीपूर्वक परीक्षण करें और आपके गड्ढे में मिट्टी जैसा पोला पदार्थ दिखाई देता है, इसका मतलब आपका वर्मी कंपोस्ट बनकर तैयार है। तो दोस्तों, ये जो वर्मी कंपोस्ट होता है ये पौधों के लिए अनेक प्रकार के पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम आदि की आपूर्ति करता है और इसमें नाइट्रोजन की मात्रा काफ़ी अधिक होती है। दोस्तों, ये जो वर्मी कंपोस्ट है आप यहाँ चित्र में देख सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट खाद को आप अपने गमले, बगीचे और खेतों में डाल सकते हैं और ये अपशिष्ट से सर्वोत्तम पदार्थ प्राप्त करने की बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है। इससे वर्मी कंपोस्ट से आपके बहुत से धन की बचत होगी और आप महंगे रासायनिक उर्वरक और खाद खरीदने के लिए जो खर्च करते हैं उन पैसों की बचत होती है। तो इसलिए दोस्तों, कूड़ा कचरा जो आप फेंकते हैं उनको फेंकने से पहले आप पहले उसके बारे में सोचिए, उसके बाद उसको फेंकिए। जो आपके बिल्कुल यूज की चीज़ें नहीं हैं उनको फेंकिए और जो किसी काम में आ सकती हैं उनका जो है किसी न किसी रूप में प्रोसेसिंग या उपयोग करके उससे जो है उपयोगी पदार्थों का निर्माण किया जा सकता है। दोस्तों, एक गांव की कहानी है जहां पर लोग अधिक बुद्धिमान हैं और वहां कचरा कम निकलता है। एक बच्चा है नानू, जो छठी कक्षा में पढ़ता है। उसे कागज़ का वायुयान बनाना बहुत पसंद है और वह अपनी नई नोटबुक के पन्ने फाड़ फाड़ कर वायुयान बनाता है। उसकी माँ को बहुत कष्ट होता है, लेकिन नानू को उसकी कोई चिंता नहीं है। एक बार जब वह रिश्तेदारी में अपनी मौसी के घर गया तो वहाँ पर उसके मौसेरे भाई द्वारा बनाई गई चीज़ों को देखकर आश्चर्यचकित हो गया और उसने पुराने, क्योंकि उसने पुराने चार्ट से फाइल बनाई थी, पेंसिल की छीलन से बधाई कार्ड पर फूल बनाए थे, और पुराने कपड़ों से चटाई, पॉलीथीन की थैलियों से टोकरी आदि को देखकर नानू आश्चर्यचकित हो गया। तो दोस्तों, आपको ये लगता होगा कि जो चीज़ें बेकार हैं वो किसी काम में भी नहीं हैं, लेकिन उनका भी उपयोग हम दैनिक सामान बनाने में किए की कर सकते हैं, दैनिक उपयोग की वस्तुएं बनाने में कर सकते हैं। दोस्तों, कागज़ का पुनःचक्रण आइए जानते हैं कैसे होता है। दोस्तों, कागज़ के पुनःचक्रण के लिए आपको पुराने समाचार पत्र, लिफाफे, मैगनी, मैगजीन, पुरानी नोटबुक, पत्र और अन्य बेकार कागजों की आवश्यकता होगी। चमकदार और प्लास्टिक लेपित कागज़ का उपयोग मत कीजिए। कागज़ को इन छोटे-छोटे टुकड़ों में आपको फाड़ना है। एक बाल्टी अथवा टब में जल डालकर उसको भिगा देना है कम से कम 24 घंटे के लिए। अब एक फ्रेम लेना है आपको, जालीदार फ्रेम। इस पर वो जो लुगदी बन के तैयार हो जाती है उसको पसार देना है या फैला देना है और उनको एक बराबर फैलाना है। तो जब वहाँ से जल पूरी तरह निकल जाए तो आप इस लुगदी को निकाल सकते हैं और इस परत को आसानी से फ्रेम कर अलग कर सकते हैं और फिर इसे किसी समाचार पत्र पर धूप में सुखा सकते हैं। समाचार पत्र के किनारों पर आप कुछ भारी वस्तु रखें जिससे वे मुड़े नहीं, और इस लुगदी से आप भिन्न-भिन्न सांचे और आकार की वस्तुएं बना सकते हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आज के समय में कि प्लास्टिक वरदान है या अभिशाप। दोस्तों, हम अपने दैनिक यूज में जो चीज़ें प्रयोग करते हैं उसमें 80 से 90% वस्तुएं प्लास्टिक या प्लास्टिक का कहीं ना कहीं उसमें प्रयोग हुआ होता है। दोस्तों, प्लास्टिकों का पुनःचक्रण या रिसाइकलिंग किया जा सकता है, लेकिन सभी प्रकार के प्लास्टिकों का पुनःचक्रण नहीं हो सकता है। पॉलीथीन की थैली और प्लास्टिक विगलित भी नहीं होते हैं और इसलिए ये जो है इनका पुनर्चक्रण करना आसान नहीं होता है। दोस्तों, आज के समय में प्लास्टिक के बिना जीवन की कल्पना करना कठिन हो सकता है। प्लास्टिक की वस्तुएं ऐसी बहुत सी हैं, खिलौने, जूते, थैले, पेन, कंघे, दांत के ब्रश, बाल्टी, बोतल, जल की पाइप और इन वस्तुओं की सूची बहुत लंबी है। आपके हाथ में जो मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है और कंप्यूटर है, उसमें भी बहुत अधिक मात्रा में प्लास्टिक का प्रयोग होता है। दोस्तों, प्लास्टिक का उपयोग संभवतः कोई विशेष समस्या उत्पन्न नहीं करता, लेकिन समस्या तब उत्पन्न होती है जब हम इसको अपशिष्ट के रूप में प्लास्टिक के विगलन से अनजान होकर इसकी उपेक्षा करते हैं। आज हमारे चारों ओर यही हो रहा है। यद्यपि हम इसके दुष्प्रभावों से परिचित हैं, लेकिन कोई भी इस मामले में सतर्क नहीं है। हम अपने उत्तरदायित्व को भी नहीं समझ रहे हैं। दोस्तों, होता क्या है, प्रायः हम प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग करके पके हुए भोजन के संग्रहण के लिए करते हैं। प्रायः यह थैलियाँ खाने की वस्तुओं को रखने योग्य नहीं होती हैं और इन थैलियों में पैक किए गए भोजन को खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, इसमें प्लास्टिक के छोटे-छोटे कण, जिनको कि माइक्रो प्लास्टिक कहा जाता है, ये हमारे शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और हमारे लिए कैंसर और अन्य प्रकार की जो असाध्य बीमारियां हैं उनके कारण बन सकते हैं।
दोस्तों, प्लास्टिक या थै, ऐसी थैलियों को दुकानदार ऐसी प्लास्टिक थैलियों का उपयोग करते हैं जिनका इनसे पूर्व किसी अन्य कार्य में उपयोग हो चुका होता है और कभी-कभी कचरा बीनने वालों द्वारा एकत्र की गई प्लास्टिक की थैलियों को धोकर भी उपयोग किया जाता है। इस प्रकार की रिसाइकलिंग वाली प्लास्टिक की थैलियों में खाद्य पदार्थ को रखना हानिकारक है और खाद्य पदार्थों के संग्रहण के लिए हमें इस कार्य के लिए अनुमोदित प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग करने का आग्रह करना चाहिए। दोस्तों, सभी प्रकार के प्लास्टिक गर्म करने अथवा जलाने पर बहुत ही हानिकारक गैसें मुक्त करते हैं। ये गैसें कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याएं, जिनमें मानव का कैंसर भी शामिल है, उत्पन्न कर सकती हैं। सरकार ने प्लास्टिक के पुनर्चक्रण के लिए आवश्यक दिशा निर्देश तो जारी किए हैं, लेकिन लोग अपने घर को कचरे की प्लास्टिक की थैलियों में बाहर फेंक देते हैं। गली मोहल्ले के आवारा पशु भोजन की खोज में जब इन थैलियों को देखते हैं तो प्राय प्लास्टिक की थैली को भी निगल जाते हैं और कभी-कभी इसके कारण इनकी मृत्यु भी हो जाती है। दोस्तों, सड़क और अन्य स्थानों पर असावधानी से फेंकी गई ये प्लास्टिक की थैलियाँ बेकार नालों में पहुंचकर सीवर प्रणाली में पहुँच जाती हैं और नाले अवरुद्ध हो जाते हैं। गंदा जल सड़कों पर फैलने लगता है और भारी वर्षा के समय बाढ़ जैसी स्थिति भी उत्पन्न हो जाती है और प्लास्टिक का ये अंधाधुंध उपयोग जो है ये मानव जीवन के लिए अत्यधिक हानि पहुँचा सकता है। तो दोस्तों, प्लास्टिक के अति उपयोग को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो सबसे जो महत्वपूर्ण उपाय हैं कि किस प्रकार से हम प्लास्टिक के उपयोग को कम करें, वो इस प्रकार हैं। प्लास्टिक की थैलियों का कम से कम उपयोग करें, दुकानदारों से कागज़ के थैले प्रयोग करने के लिए कहें, खाद्य पदार्थों को प्लास्टिक की थैलियों में न रखें और प्लास्टिक की थैलियों को उपयोग के बाद इधर-उधर न फेंका जाए और प्लास्टिक की वस्तुओं को जलाया न जाए, कचरे को प्लास्टिक की थैलियों में न भरें और न बाहर फेंकें और वर्मी कंपोस्टिंग का उपयोग कर रसोई के अपशिष्ट या बेकार पदार्थों का विवेकपूर्ण निपटान करें और कागज़ को पुनः चक्रित करें। इसके अलावा कागज़ के दोनों ओर लिखें, रफ कार्य के लिए स्लेट का प्रयोग करें और अभ्यास पुस्तिका में बिना लिखे छूटे कागज़ों का रफ कार्य के लिए प्रयोग करें। दोस्तों, इसके अलावा प्लास्टिक के उपयोग को कम करने या इसका विवेकपूर्ण उपयोग करने के लिए हम अपने परिवार, मित्रों और अन्य व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार के अपशिष्टों के निपटान के लिए उचित आचरण का पालन करने के लिए भी प्रेरित करें। हमारे जानने और सोचने योग्य सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम जितना अधिक कचरा पैदा करेंगे उससे छुटकारा पाने में हमें उतनी ही अधिक कठिनाई होगी।
तो आज का अध्याय ये था दोस्तों। आज के अध्याय का जो सारांश है इस प्रकार है। भराव क्षेत्र क्या है? तो भराव क्षेत्र वह स्थान है जहां शहर अथवा नगर के कचरे को एकत्र करके पटान किया जाता है और कालांतर में इस क्षेत्र में पार्क आदि बना दिया जाता है। दूसरा ये कि रसोई घर के अपशिष्ट सहित पौधों और जंतु अपशिष्टों का को खाद में परिवर्तित करना कंपोस्टिंग कहलाता है और रसोई घर के कचरे को कृमि अथवा लाल केचुओं द्वारा कंपोस्ट में परिवर्तित करना वर्मी कंपोस्टिंग अथवा कृमि कंपोस्टिंग कहलाता है। दोस्तों, कागज़ का पुनः चक्रण संभव है और रिसाइकलिंग द्वारा बने कागज़ से उपयोगी चीज़ें बनाई जा सकती हैं। अगला है कि कंपोस्टिंग द्वारा प्लास्टिक को कम हानिकारक पदार्थों में बदलना संभव नहीं है और हमें कम से कम अपशिष्ट उत्पन्न करने की आवश्यकता है और हमें अपने चारों ओर के कचरे की बढ़ती मात्रा से निपटने के लिए उपाय खोजने चाहिए। इसमें यह है कि ऐसी पदार्थें, ऐसे पदार्थ जो रिसाइकलिंग जिनका नहीं हो सकता है, हम उनका कम से कम प्रयोग करें, उनको दोबारा प्रयोग करें और उनका उचित और विवेकपूर्ण ढंग से निपटान करें। तो ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा छठवीं कक्षा के विज्ञान का अंतिम अध्याय, अध्याय सोलह, कचरा संग्रहण और निपटान। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।